इस वीडियो में प्रूफ करना है कि डाइगनल्स ऑफ पैललोग्राम अगर डाइगनल्स ऑफ पैललोग्राम पर्पेंडिकुलर है तो इसी प्रूफ करना है तो पहले हम एक ABCD पैललोग्राम कंसिडर करते हैं तो हमें गिवन है कि ABCD है और इसकी डागनोर्स पर्पेंडिकुलर है तो यह 90 डिगरी अंगल तो हमें यह प्रूफ करना है कि यह रोंबस है तो हम पहले तो प्रूफ है हमारा अबी सी डी इस रोंबस और गिवन है और हमें गिवन है कि यह एंगल अगल ओ ए बी 90 डिगरी है सभी 90 डिगरी है यह सभी गिवन हमें 90 डिगरी है और हमें गिवन है कि ABCD क्या है पैरललो ग्राम तो हम प्रूफ करना है सप्कुनारी थरे अच्छाओं इस परहले राता है इस बियुटर बंधाय रखकोर एच्रेस में कि युटरी वजटा जिएS भॉन आपको कि र खॉल्ट। O D, your diagonals, diagonal of a parallelogram, backtrack each other, so B O is equal to O D here, and A O is equal to A O, common, A O D is equal to A O B, angle, each 90 degree, and A O is equal to A O, common, so therefore, triangle A O D is congruent to triangle A O B, यह हमें प्रूफ कर दिया है, by S A S criterion, S A S क्राइटेर, S A S क्राइटेर, S A S क्राइटेर, S A S है, side, then angle, then side, this criterion है हमें प्रूफ कर दिया, कि यह congruent है, अब यह दोनों congruent हो गए है, तो, so, A D is equal to A B, congruent part, triangle से congruent part equal होते हैं, सारे part equal होते हैं, A D is equal to A B, तो similarly हम निकाल सकते हैं, B C is equal to C D, पता हैं कि अगर parallelogram के, parallelogram के, अगर adjacent sides equal हो जाते हैं, sides अगर equal होते हैं, if parallelograms, adjacent sides are equal, then it is the rhombus, therefore, therefore A B C D is the rhombus, next video में पढ़ेंगे, कि, अगर parallelogram के, diagonal होते हैं, और राइट अगर बाइसिक इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो, वह square होगा, square proof करेंगे हम, next video में,